बारती किसान यूनियन के अध्यक्ष बलबीर सिंग राजवाल ने चंडीगड में मीडिया से रूबर होते हुए कहा कि किसानों के आंदोलन को आज 105 दिन हो गए है ये दुनिया का इतिहासिक आंदोलन है उन्होंने ये भी कहा कि ये सबसे लंबा चलने वाला शांती पूर्ण मोर्चा भी है लेकिन मोधी सरकार किसानों की सुद नहीं ले रही उन्होंने कहा कि क्रिशी कानून पूरी तरह से कि विरोधी है। उने कहा कि जिन पांच राज्यों में चुनाव चल रहे हैं, वहां दबाव ना बना कर अपील की जाएगी कि भाजपा को वोट ना दे। वही मंजीत सिंग ने भी प्रेस को समभोधित किया। वेट की था, तो अड़ाए है, एक तरह दा मेरे सिर बहुत वड़ा ऐसान है, दिली में थोड़ा बहुत तरवादी हैं माफी मंगदा। असी किसान मोर्चे ने दिली दियां बरूहां ते चल देयां, अज एक सब पंच दिन होगे ने, दुनिया दा इते हासिक मोर्चा है, ज तो सरकार अपने राज हट चे फसी है, तो असी फैसला कीता है, बहुत जेड़ी पंच स्टेटां दे विच इलेक्शन हो रही है, वो थे असी टीमा बनाई हैं, सारे स्टेटां दे विच वो जाके असी परचार करांगे, बिजी नो मर्जी वोट देओ, सिर्फ बीजेपी नो सजा देओ, नो बोट नहीं देनी, असी किसे एक पर्टिकुलर पार्टी या किसे पर्टिकुलर कैंडीडेट दी हमेहत नहीं करांगे, असी सिर्फ ये बेंतिकर जावांगे, बिजी पी नो बोट नह देती जाए, तो इदेली अज सार हरमीज सिंग का दिया, मैं सार ग नहीं मैं गड़ियां करनों हरी चंडी दे के हर हलके ची कि गड़ी लिट्रेचर बंडनवास ते, किसान मोर्चे दे समंदच उतो करनों असी उननों तोरांगे, सारे हलके अंदे विच जिते हर रोज तकरीबन तेन तों चार रहली हैं, एक ग्रूप एड्रेस करेगा, असी चार ग्रूप बनाया है, लीडर्स दे, तकरीबन बारां रहली हैं मिनिमम्म अलाग अलाग जिलियां दे विच असी अड्रेस करांगे, चार दिन लेए, फिर आसाम दो टीमा जा चुकी हैं, विचे बंगाल वारी हैं टीमा फेर होते, आसाम चलियां जाने की हैं, असी केरल बिचे जाम आगे कर दो झाले हैं, एक हैं, असी केरल वारी हैं, पर कर दो से बंगा टीमा जाने की हैं, आसाम है की घंगे जा जाम आगे, एक झार दो बंगा।